अब मैं आमंत्रित करता हूं भारत तिया जनता पार्टी के नेता देश के प्रधान मंत्री और विश्र के नेता आदर इने ने नमोदी जी को इस विजय शंकल पर समावेस को संबोधित करने के लिए भारत मता की भारत मता की बारत मता की इराजी सुबन नव वर्षो आगामी मकर्षक रांती उपलक्षे आमी बराकेर समस्त जन्गन के जानाच्छी आमार सुबेच्छा आशा करिये नूतुन पचर बराक बासी देर जन्य हवे एक प्राप्ती प्रायूर एवं सम्रुद्धिर बचर मन्पर विराजबान असाम के लोगप्रिय मुखमंत्री सिमान सर्वानन सोनवाल जी भाजपा के राष्टिय महासचीव सिमान राम माधव जी नेडा के अध्यक्ष डॉक्टर हेमंत विश्वा शर्मा जी असाम प्रदेश भारतिय जनता पार्टी के अध्यक्ष शिमान रंजित दास जी हमारे पुराने वरिष्ट नेता आधर्णिय कविंद्र पुरकास्त जी मन्च पर विराजमान सभी वरिष्ट महानुभाव और विशाल संख्या में आशिरवाद देने के लिए आये हुए मेरे प्यारे भाईयों और बहनों मुझे दस दिन के भीतर भीतर दूसरी बार आप सब के बीच आने का सवभागी मिला है बराग बेली के कौने कौने से आप यहां पधारे हैं आप मैंसे अनेक लोगों को लंबा सफर भी करना पड़ा होगा और मुझे पताया गया कि जादातर लोग तो ग्यारा बजे से आकर के बैठे हैं इसके बावजूत आपका उत्सा आपके चहरे की चमक हमें भी प्रणा देने वाली है आनंदित करने वाली है इस अबुत्पुर्वासिरबात के लिए मर्दै से आप सबका अभार व्यक्त करता हूँ भाई और बेहनो बराक और ब्रमवत्र नदिया ये खेत्र असम और देश के लिए प्रेरणा का स्त्रोत है ही यहां के महान व्यक्तित्वों ने देश और समाज के लिए अपना योगदान दिया है कछार केशरी सनद्दास जी हो स्वातंत्र सेनानी उल्लासकर्दत्ता जी हो द्वारका प्रसाथ तिवारी जी हो अरून कुमार चंदा जी हो इंदु प्रभा देवी जी हो संबोधन फंग लोसाजी हो ऐसी तमाम महान विबुतियों को मैं आपके बीच आ करके उनका पुन्यस्मरन करते हुए स्रद्दासुमन अर्पित करता हूँ साथियों आप सभी भारतिय जनता पार्टी और एंडिये को हमारी सरकारों को निरंतर प्रोट्साइट करते रहे हैं अभी कुछ दिन पहले जो पंचायत चुना हुए है उसमें भी आपने भारतिय जनता पार्टी और हमारे सह्योग्यों को भरपूर समर्थन दिया है हम जिला परिशदों में कुछ नहीं थे नाम मात्र के कुछ लोग थे आज तेज गती से पंचायतों में भी आपने भारतिय जनता पार्टी को विश्वाद दिया आसिरवाद दिया और ये भी इतने कम समय में पंचायत से लेकर पार्लामेंट तक विकास के हमारे इरौदाओं पर आपने जो विश्वाद जताया है बराग वेली सहीक पूरे असाम के जन जन का मैं विशेश रुप से आभार व्यक्त करता हूँ भाई और भेनों आपके इस देह का इस प्यार का कर्च मेरे उपर है जिसको इमानदारी से विकास के रास्ते पर चलते हुए चुकाने के प्रयास में मैं कोई कमी नहीं रखूँगा अभी मुक्यमंत्री जी मुझे बता रहे थे अभी मुख्यमंत्री ची मुझे बता रहे थे कि यहाँ पर सरकार बनने के बाद सिर्फ बराग बेली में मेरा सोला बार आना हुआ है चाहिए जिनको आपने यहाँ से बेज करके प्रदानमंत्री का पद मिला था वो भी इतनी बार नहीं आया होगे एक्चुली मैं आता नहीं हूँ यह आपका प्यार है जो मुझे खीच के लिए आता है असम के असमिता और आकांग शाय हो या फिर देश की सुरक्षा और सामर्थ आपके विश्वास के कारण ही सरकार कड़े फैंसले भी लेती हैं और बड़े फैंसले भी लेती हैं भायों और भनों असम और देश की सुरक्षा के लिए आप सबका योगदान अभुद्पुर्व हैं दसकों से अटके हुए एक महत्वपुर्ण फैंसले पर अमल के लिए आप सभी जो प्रयास कर रहे हैं उसको आने वाली पीडियां गवरव के साथ याद करेगी बराग वैली के साथ साथ असम के कोने कोने से जो संदेश जाएगा वो पुरे देश के भविश को अलोकिक करने वाला है यहां से एक पस्त्र संदेश जाएगा कि भारत के लिए अपने नागरीकों की सुरक्षा अपने नागरीकों का सम्मान और अपने नागरीकों की समुरुद्धी सर्वो परी है सात्यों में यहां आप सभी को यह बरोसा दिलाने के लिए आया हूँ कि नेशनल रजिस्टर अप सिटिजन्शिप आपको फिर से भरोसा देता हूँ कोई भी हिंदुस्तानी नागरीक कोई भी भारतिय नागरीक उसमें से नहीं छुटेगा यह मैं आपको विस्वाद दिलाता हूँ आपको मेरी बात पर भरोसा है पूरा भरोसा है आपके इतने आशिरवाद है तो यह सब होके रहेगा आप मैंसे अनेक लोगों को इस पूरी प्रक्रिया के दोरान दिक्कतें आई हैं कुछ कठिनाईयां हुई है कुछ चिंता रही है मुझे इसका पूरा पूरा एहसास है लेकिन दसकों से लटका ये फैसला अगर जमीन पर उतार पा रहा है तो इसके पीछे आप सभी का त्याग और समर्पण यही उसकी सबसे बड़ी ताकत है मैं सिमान सरबानन सोनोवाल जी की सरकार को उनकी पूरी टीम को बढ़ाई देता हूँ वो तमाम चुनोतियों के बावजोत इस बड़े काम को अंजाम तक पहुचाने में जुटी हुई है सामान्य नागरिकों को कम से कम परेशानी हो सब की सुनवाई हो इसके लिए निरंतर प्रयास किये जा रहे है साथियों एनार्ची की पूरी प्रक्रिया आसान हो इसके लिए हमने सुप्रीम कौर्ट से विशेश आगरह किया था सरकार ने Relief Eligibility Certificate, Camp Inmed Certificate और अन्य सरकारी रसिदों, नोटीज, सरकारी आदेशों को भी नागरिक्ता के कलेम के लिए स्विकार करने को कहा था और मुझे खुशी है कि सुप्रिम कौर्ट ने सरकार के इस आगरह को माना जिससे लाखों लोगों की मुश्किले आसान हुई है भाई और बहनों, हमारी सरकार सिटिजन्सी एमेंडमेंट बिल उस पर भी आगे बढ़ रही है ये बिल बावनाओं से जुड़ा हुआ है लोगों की जिन्दगियों से जुड़ा हुआ है पूरे विश्व में यदि कहीं भी मा भारती में आस्था रखने वाले किसी बेटे बेटी को प्रताडित किया जाएगा तो वो कहां जाएगा क्या उसके पास्पोर्ट का रंग ही देखा जाएगा क्या रख्त का कोई रिस्ता नहीं होता है देश का विभाजन हुआ लोगों ने विभाजन करने वालों पर बरोसा किया कुछ लोगों को वहां की धर्ती से लगाओ था अपने गरों से लगाओ था वो उन्होंने मही रुकने का फैसला किया वो वहीं बसे रहे, लेकिन जिन इरादों के साथ विभाजन किया गया था, उनी इरादों से उनके जहन को तोड़ने का प्रयास किया गया ऐसी परिस्थिती में क्या मा भारती अपने बेटे बेटी को अपने बच्चों को अपने आचल में जगा नहीं देगी, उनकी पुकार नहीं सुनेगी, ठीक है, अतीत में गल्तियां हुई होगी, विभाजन के समय की नीतियों में जो कमिया रही, मैं उसके विस्तार में नहीं जाना चाहता, लेकिन उन गल्तियों का प्रयास चित आवश्चक है, सात्यों इसी सोच के साथ, बहुत मन्थन के बाद, हर कसोड़ी पर कसने के बाद, हर पहलू पर सोचने के बाद, अथाउत परिश्चन के बाद, 2016 में, सिटिजन्सिप एमेंडमेंड बिल लाया गया, सिटिजन्सिप एमेंडमेंड बिल, ये कोई उपकार नहीं है, ये अतीत में जो अन्याय हुआ है, उसका प्रयास चित है, जो मा भारती मा स्रद्धा रखते हैं, उन पर ये बड़ा दाईत्व है, मुझे उमीद है, कि बिल जल्द से जल्द, संसत से पास होगा, और बारत मा में, बारत मा में आस्था रखने वालों के, सभी हितों की रक्षा करेगा, भाई और बहनों, आप आप से बात करते हुए, मैं आपको बधाई भी देना चाहता, आप बधाई के पात्र हैं, कि आपने उन सभी शक्तियों की साजिसों को असफल कर दिया, जो समाज में दरार डलना चाहती थी, यही असम की पहचान है, यही असम की परिपाटी रही है, दुख तो तब होता है, जब कुछ राजनितिक दल, असम और देश के स्वभाव को आँकणे में असमर्थ रहते हैं, इन दलों को असम ने देश ने लंबे समय तक सामान्य मानवी से जुड़ी समश्याओं को समाधान करने के लिए अवसर दिया, लेकिन उन्होंने सिरफ वोट बैंक की चिन्ता की, तुस्त्री करन की चिन्ता की, असम के लोगों की चिन्ता नहीं की, साथियों, वोट के लिए देश की संप्रभुता, देश की सुरक्षा, देश के संसादनों और देश की सांस्कृतिक विरासत से समझोता, जोता हमारे रहते हुए कभी नहीं होगा, और इसमें किसी को भी संदेह नहीं होना चाहिए, असम सिर्फ एक बुभाग नहीं है, असम सिर्फ एक बुभाग नहीं है, बल्कि अपार संसादनों से भरा हुआ और सम्रजुद संस्कृति का एक जीवन्त जीता जागता प्रतीक है, यहां की परंपरा, यहां की भाषा, यहां का खानफान, यहां के संसादनी यानी असम्या, हकों को पूरी तरह समरख्षित रखते हुए, सबका साथ सबका अविकास के लिए सरकार पूरी तरह प्रतिबद्ध है, इसके लिए जो भी प्रावधान, समिधान में, कानून में सरकार को करने पड़ेंगे, वो भी किये जाएंगे, बाई यो और बेहनों, इसी भावना को ध्यान में रखते हुए, असम्या का जो प्राइड है, बरागवेली का प्राइड है, ब्रह्मपुत्रावेली का प्राइड है, उसे ध्यान में रखते हुए, दो दिन पहले ही सरकार ने असम्या के लिए एक बहुत बड़ा फैसला किया है, असम्या कोड कब हुआ था आपको याद है ना, असम्या कोड के क्लोज 6 जो 30-35 साल से लटका हुआ था उसको लागू करने का फैसला हमारी सरकार ने कर लिया है, इससे असम्या की सामाजिक, सांतकुर्थिक, भाषा और विरासत को सुरक्षा, समरक्षा और ससक्त करने का मार्क मजबूत होगा, एक उच्चस्तरिय कमिटी, यहां के सभी स्टेक होल्डर से बात करके, आगे का रास्ता साप करेगी, रोड मेप तयार करेगी, आप सभी को, असम के हर नागरिक को, लंबे इत्तजार के पाद, मिली सुरक्षा के लिए, मैं सभी असाम बाच्षियों को, आज रूबरुआ करके, रजय से बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, मैं फिर कहूँगा, असम के हर वर्ग, हर कोने के समग्रव और संतुलिद विकास के लिए, भारतिय जन्ता पार्टी एंडिये की सरकार समर्पीत है, साथियों, एक सोच वो है, जो अपने परिवार के बविश्य के लिए, बिरासत छोड़ती है, दन छोड़ती है, संसाधन छोड़ती है, हमारे संसकार वैसे नहीं है, हमारे लिए सत्ता से भी उपर हमारा देश है, हमारा हिंदुस्तान है, हमारे 130 करोण नागरिक है, हम देश के बहतर भरतमान और शांदार भविश्य के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर की विरासत तयार करना चाहते हैं, हमारा प्र्यास है कि देश के लोगों का जीवन आसान हो, व्यापार कारोबार करना सरल हो, कोई भी ख्षेत्रों हो या व्यक्ति, सबका संतुलित विकात हो, बहतर रोजगार का निर्मान हो, यही एक रास्ता है, नए भारत की युवा उर्जा और युवा आकांग्छाओं को पुरा करने का, आपके आसिरवाद से हमारी सरकार इसी दिशा में एक इमानदार कोशिश कर रही है, भाई और बहनों, न्यू इंडिया का नया इंफा सेक्टर तयार करने में हम निरंतर जूटे हुए है, इसमे भी देश का पूर्वी हिस्सा हमारा नौर्थ इस अगुवाई करने वाला है नौर्थ इसके कौने कौने में कनेक्टिविटी सुनिशित करने का एक गंबीर प्रयाद बीते साड़े चार वरसों से चल रहा है, दस दिन पहले ही मैं बोगी बिल में था, वहाँ भारत के सबसे लंबे रेल रोड ब्रीज का लोकारपन किया गया, आप सभी ने भी देखा होगा, उस एक प्रोजेक्ट की चर्चा किस प्रकार देश और दुनिया में हुई है, बोगी बिल हो या फिर भुपेन हजारी का सेतो, देश के ये दोनों बड़े इंफासेक्टर प्रोजेक्ट, यहीं हमारी आसाम की धर्ती पे है, बर्सों के से अठके, इन दोनों इसको पूरा करने और देश को सबरपित करने का सोवभाग्या हमारी सर्कार को ही मिला है, बाइब वेनों, असम और नौर्थ इसके जीवन को आसान करने के लिए हमनिरंतर प्रयास कर रहे हैं, इसी सोच के साथ, ब्रह्म पुत्र प्रणए पुनोंका निर्मान करने का काम सर कर रही है दूर दराज के खेत्रों को शहरों की बहतर सुविदाओं से जोड़ा जाए इसके लिए कोशिश की जा रही है हाइवे हो रेलवे हो एरवे हो वाटरवे हो या फिर आइवे हो हर सर पर कनेक्टिविटी को मजबूत किया जा रहा है बीते साड़े चार बर्स के दोरान असम में तीन हजार करोड रुपिये से अधिक की लागत से करीब साथ सो किलोमिटर सडकों का निर्मार किया जा चुका है इसके अलावा लगभग साड़े पांच हजार करोड रुपियों की लागत से चार सो किलोमिटर से अधिक की सडकों पर तेजी से काम चल रहा है साथियों यहां बराक वैली में भी नेशनल हाइवे पूलों और गावों की कनेक्टिविटी के अनेग प्रोजेक्ट बीते साड़े चार वर्सों में पूरे हो चुके हैं और अनेग प्रोजेक्ट पर काम चल रहा है अटल जी ने बराक वैली को इस्ट वेस्ट कोरिडोर से जोडने के लिए जिस फोर लेन हाइव का सपना देखा था वो भी जल्द ही तयार होने वाला है इसके अलावा प्रदान मंत्री सड़क योजना के तहट बराक वैली में सवा सो से जादा पूलों समेट एक हजार किलोमेटर से अधिक की ग्रामिट सड़कों को स्विक्रूती दे दी गई है मुझे खुसी है कि केंद्र सरकार के कनेक्टिविटी के प्रयासों को असम की सरकार और मजबूती दे रही है साथियों सड़क के अलावा रेल्वे की कनेक्टिविटी को सुनिश्चित करने के लिए भी तेज गती से काम किया जा रहा है आज नौर्थिस्ट की करीब करीब सभी रेल लाइनों का चौड़ी करण पूरा हो चुका है लंडिंग सिल्चर की रेल लाइन भी इसमें से एक है इसके बाद रेल मंत्राले ने बराग वेली में नई पैसेंजर ट्रेने शुरू की है भाई और बहनों असम की देश और दुनिया से एर कनेक्टिमिटी और मजबूत हो इसके लिए भी कोशिश जारी है गुवाटी एरपोर्ट में बारा सो करोड रुपिय से अधिक की लागत से नई इंटिग्रेटेड टर्मिलल बिल्डिंग का अन्दिरमान किया जा रहा है दिब्रुगड एरपोर्ट के रनवे को विस्तार देने की प्रक्रिया भी चल रही है इसे दिब्रुगड में बड़े हवाई जहांट आसानी से उतर पाएंगे इसके अलावा करोड रुपिय की लागत से असाम में नदी मारगों को निर्मान करने का काम भी तेजी से किया जा रहा है वही असाम की बिजली व्यवस्ता को और मजबूत करने के लिए करीब देड़ हजार करोड रुपिय का प्रावदान केंदर सरकार ने किया है भाई और बैनों हमारा विजन एक्ट इस्ट और एक्ट फास्ट अन इस्ट का है यहां से पूर्वी और दक्षिण एच्या तक हमारे व्यापार और कारोबार को सक्ति मिले जन संपर के नए रास्ते खुले इस दिशा में हम तेजी के साथ काम कर रहे हैं बारत म्यान मार्थाइलेंड हाइवे हो अगरतरा अखोरा रेल नाइन हो पारो सिंगापुर वाया गुवाटी फ्लाइट हो गुवाटी में खुले भुटान और मंगलादेश के कंसुलेट हो ऐसे अनेक प्रयास चल रहे हैं साथ्योग कनेक्टिविटी और इन्फास सेक्टर के तमाम प्रोजेक्ट असम के जन जीवन को आसान तो बनाएंगे ही आने वाले समय में यहां नए नए उद्योग दंदे लगेंगे तूरिजम सेक्टर का विस्तार होगा जिसे युवास साथ्योग और रोजगार का नेक अवसर मिलेंगे तूरिजम के लिए असम में भरपूर संभावनाएं हैं यहां कांजी रंगा ब्यारण भी है तो कामख्या सक्ति पीड भी यहीं है इसी को देखते हुए केंद्र सरकार ने स्वदेश दर्शन और प्रसाद स्कीम के तहट असम में सुविदाओं का निर्मा केल और दूसरी सेवाओं से जुड़ी बहतर ट्रेनिंग मिलें इसके लिए अनेक प्रयास किये गए हैं गुवाट्य और जोरहट के होटल मेनेजमेंट इस्टिटूट में सुविदाओं को बढ़ाने के लिए करोरों रुप्यों का आवंटन किया गया है नवगाओं के विकास की पंच धारा बच्चों को पढ़ाई युवा को कमाई बुजूर्गों को दवाई किसानों को सिंचाई और जन जन की सुनवाई ये सुनिश्चित करने में जुटी है चाय के बागानों में काम करने वाले लाखों बहन भाईयों सबीर करीब देड करोर समया लोगो की पहली बार बैंकों में खाते खुलवाए गए हैं करीब 50 लाख मुद्रा लोन असाम के युवा साथ्यों को अपने उद्यम लगाने के लिए बैंकों से दिलवाए गए असम के करीब 25 लाख लोग प्रदान मंत्री जीवन जोती और सुरक्षा विमा योजना से जुड़े हैं कि डाहि लाख से अधिक असम के कामगार बहन भाई अटल पेंसन योजना से जुड़े हैं साथ्यों असम की 24 लाख गरीब बहनों को मुफ्त गैस के कनेक्शन असम असम गरीब बहनों को दिये जा चुके जिसका परनाव है कि असम में साड़े चार बर से पहले तक जहां करीब 40 प्रतिशत गरों में गैस सिलिंडर था वहीं आज ये दाइरा दो गुना करीब 80 प्रतिशत हो चुका है इसी प्रकार असम के हर गरीब बेगर परिवार को मद्दमबर के परिवार को अपना घर देने का प्रयाज किया जा रहा है आईश्मान भार दियोजना के तहट असम के लाखों गरीब परिवारों को हर वर्ष पांच लाख रुपिय तक का मुफ्त इलाज सुनिशित हुआ है साथ यो आज जनहित के ये जे जो भी काम हो पा रहे हैं वो तभी संभव हो पा रहे हैं जब सरकार ने ब्रष्टा चार पर रोक लगाई है इमान दारी के व्यवस्ता खड़ी की जा रही है बिचोलियों को व्यवस्ता से हटाया जा रहा है कॉंग्रेस की सरकार ने दलालों को हर सौधे हर करोबार यानि व्यवस्ता का हिस्सा बना दिया था और भाईयों भेनों पिछले दिनों विदेश से एक राज़दार को पकड़ के लाए है हेलिकॉप्टर के मसले में दलाली के मसले में रूपिये किसको दिये कितने दिये कैसे दिये इतना बड़ा खजाना देश का लूट करके किसे ने पहुंचाया एक एक चीज बारी की से निकल रही है और आपने देखा होगा जेल में तो वो राज़दार है पुछता राज़दार की हो रही है लेकिन जैसे उस राज़दार को पकड़ के ले आए कॉंग्रेस का वकील उसको बचाने के लिए पहुंच गया इतना ही नहीं कॉंट ने इजाज़त दी थी कि वकील को मिक्न ने दिया जाए तो मिलनायक का समय विडियोक्राफी होती थी पुलिस के जवान बैठे रहते थे तो उन्होंने चोरी छुपी से एक चिठी की लेंदेन की वकील ने और ये राज़दार ने आपको मालूम होगा बॉफोर्स के मसले में एक कॉंग्रेस के विदेश मंत्री थे माधवसी सोलंकी वो यहां से एक चिठी लेके गए थे और वो बहात बार आई तो उनकी नोकरी चली गई थी मंत्री पद उनका चला गया था यह दूसरा चिठी का कारोबार हाथ लगा है यह राज़दार और वकिल के बीच में चिठी का लेंदेन हो रहा था भायों मैंनों जब से राज़दार आया है आपने नामदार का चेहरा देखा होगा आँखे फटी फटी रहती है चेहरा उदास रहता है निंद गायब हो गई है दिन गिन रहे दिन यह कुछ बोल देगा तो कुछ बात खुल जाएगी तो पता नहीं क्या होगा और इसलिए बौखलाते चले जा रहे बौखलाते चले जा रहे और पता नहीं अनापसना बासा पर उतराए है लेकिन भाईयों बेहनों बताईए देश का जो धन लूटा गया है यह लोटना चाहिए कि नहीं लोटना चाहिए लूटने वालों को पहचानना चाहिए कि नहीं पहचानना चाहिए लूटने वालों को जो जगा होती है वहाँ पहुचाना चाहिए कि नहीं पहुचाना चाहिए देश को लूटने वालों को सजा होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए ये काम मोदी को करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए ये चौकीदार की जिम्मेवारी हैक रही है है चोकीदार ने जागते रहना चाहिए कि नहीं जागते रहना चाहिए चोकीदार जम करके काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है चोकीदार के कारण लोग परेशान है कि नहीं है यह चोकीदार जम करके खड़ा है इसी के कारण परेशानी फैल रही है मैं देश वास्यों को विश्वाद दिलाना चाहता हूं मैं आपको विश्वाद दिलाना चाहता हूं जो जो भी ऐसे राज़दार है खोज खोज करके लाया जाएगा देश के हक की चीज देश के करोड़ो नागरिकों के हक की चीज उसको बाहर निकाली जाएगी और चौकीदार के नाते हमारा काम हम करते ही रहेंगे यह मैं देश को भी स्वाद दलाता हूं गडिप के हक का पैसा सरकारी योद्राओं का पैसा बिचोलियों की जेब में डालने की संस्कृती यह कॉंग्रेस की देश भी भाई और बैनो असम का हर युवा देश का युवा एक ब्रस्ताचार मुक्त नया भारत चाहता है विआईपी कल्चर से मुक्त एक पारदर सी व्यवस्ता चाहता है हर व्यक्ति की सरकार तक पहुंचो ऐसी व्यवस्ता के निर्मार के लिए हम पूरी तरह से संकल्प बद है आप सभी साथियों असम के हर बहन भाई के सायोग से हम अपने संकल्प को सिद्ध कर पाएंगे इसी एक विश्वास के साथ आप सभी का फिर से बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ भाईय भानों आपने देखा होगा दो अजार अठारा की तीस डिसमबर को मैं अंदमानी को बार गया था आपने टीवी पर देखा होगा 1943 में तीस डिसमबर को नेताजी सुभाद बाबु ने वहां हिंदुस्तान का जंडा फैराया था उस घटना के 75 साल हुए और हमने अंदमान निकोबार के एक टापु को नेताजी सुभाद बोज के नाम से पहचानने का फैसला किया इस देश के लिए जीने वाले मरने वाले हर किसी का सम्मान करना ये हमारा संकल्प है भायो बेनो मैं फिर एक बार ब्रम्पुत्रा बेली हो या बराक बेली हो यही मेरे आसम की ताकत है यही मेरा आसम का भविश्य है मिल जूल करके कंदे से कंदा मिला करके हमने आसम को एफ और आसम ये मेरा जो सपना है एफ और आसम ये करके रहना है मैं फिर एक बार आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ भारत माता की भारत माता की भारत माता की